Hello everyone, welcome to the channel IRRAP Education. आज जो हम बात करने जा रहे हैं, आप देख ही पा रहे होंगे टॉपिक को, gerund टॉपिक है हमारा। Gerund देखिए वैसे तो एक नाउन की तरह बिहेव करता है, ये सब ज़्यादातर हम लोग जानते होंगे, लेकिन इससे पहले जब हम gerund पे बात करें उससे पहले हम थोड़ा वर्ब को देख लेते हैं कि बेसिक फॉर्म्स क्या हैं वर्ब्स की। तो वर्ब्स को आप देखिए कि वर्ब को किस तरीके से क्लासीफाई किया गया है। एक तो इसके अंदर आपको मेन वर्ब देखने को मिल जाएगी और दूसरा आपको यहाँ पे ऑक्सिलरी वर्ब, जिनको हम हेल्पिंग वर्ब के नाम से भी जानते हैं, तो यहाँ पे हम हेल्पिंग वर्ब्स भी लिख सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अब ये ऑक्सिलरी वर्ब्स दो प्रकार की हो सकती हैं या होती हैं। यहाँ पे एक तो मॉडल्स होते हैं, एक आपकी हेल्पिंग वर्ब्स होती हैं, जैसे कि is, M, R, जैसे ये आपकी हेल्पिंग वर्ब की तरह भी बिहेव कर लेती है, मेन वर्ब की तरह भी बिहेव कर लेती हैं। कुछ मॉडल्स होते हैं जिनके अंदर काफ़ी तरीके से इनको क्लासीफाई किया जाता है, जैसे कि मॉडल्स के अंदर मैं आपको बता दूं, प्योर मॉडल्स होते हैं, सेमी मॉडल्स होते हैं। इनका काम ही क्या होता है, प्योर मॉडल्स जैसे कि वो होते हैं जो ओनली मॉडल्स की तरह बिहेव करते हैं, यानी कि हेल्पिंग वर्ब की तरह बिहेव करते हैं। लेकिन जो सेमी मॉडल्स होते हैं वो मेन वर्ब की तरह भी, अगर टेंस की तरह आप उनको यूज़ कर रहे हो तो मेन वर्ब की तरह बिहेव करेंगी और अदरवाइज वो हेल्पिंग वर्ब की तरह बिहेव कर सकती हैं। ठीक है, अब मेन वर्ब की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो मेन वर्ब को भी अलग अलग टाइप्स में क्लासीफाई किया गया है। जैसे एक होता है ट्रांजिटिव एंड दूसरा होता है इंट्रांजिटिव वर्ब। तो ये ट्रांजिटिव वर्ब की तरह बिहेव कर सकती है, इंट्रांजिटिव वर्ब की तरह बिहेव कर सकती है। अब क्या होता है ट्रांजिटिव वर्ब और इंट्रांजिटिव वर्ब, तो एक छोटे से फॉर्म के अंदर मैं आपको समझाता हूँ। ट्रांजिटिव वर्ब का मतलब होता है जिसको ऑब्जेक्ट की नीड होती है, इंट्रांजिटिव वर्ब का मतलब होता है ऑब्जेक्ट की नीड नहीं होती है। अब ये कैसे पता लगाया जाए कि ट्रांजिटिव वर्ब है, ये कोई पर्टिकुलर वर्ब ट्रांजिटिव है, ये कोई या, या अदर कोई अगर मैं वर्ब लूँ वो एक इंट्रांजिटिव वर्ब है, तो वो हम तभी पता लगा सकते हैं जब हम इसके ऊपर पूरी डिटेल एक टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, जो कि हम अलग वीडियो के अंदर बात करेंगे। फिर हम आ जाते हैं regular verb and irregular verb. तो ये कुछ फॉर्म्स होती हैं, ऑलरेडी यहाँ पे एक वीडियो मैं डाल चुका हूँ regular verbs and irregular verbs के लिए, तो आप जाकर उन वर्ब्स को चेक कर सकते हैं, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो की लिंक मिल जाएगी एंड आई बटन पे भी आपको उसकी लिंक मिल जाएगी। अब आप देखिए ये होते हैं finite verbs and non finite verbs. तो फाइनाइट वर्ब्स तो यो वो वर्ब्स होती है कि जो टेंस के अकॉर्डिंग चेंज हो जाती हैं। इतना सा भी हम इसके बारे में समझ लेते हैं, बाकी इसके बारे में अभी हम नेक्स्ट कोई वीडियो जो आने वाली है, आगे कुछ काफ़ी सारी वीडियोस आने वाली हैं इस टॉपिक्स के ऊपर, तो यहाँ पे आपको फाइनाइट वर्ब के बारे में बताया जाएगा। फिलहाल हम बात करेंगे नॉन फाइनाइट वर्ब्स पे, और नॉन फाइनाइट वर्ब्स को तीन पार्ट्स के अंदर क्लासीफाई किया गया है। ये तीन पार्ट कौन कौन से हैं, एक है आपका gerund, जिस gerund के बारे में इसी वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। नेक्स्ट वीडियो आपके पास आने वाली है इन्फिनेटिव के ऊपर, तो इन्फिनेटिव के ऊपर बात करेंगे। एंड तीसरा पार्ट होता है पार्टिसिपल, तो पार्टिसिपल के ऊपर भी हम बात करेंगे कि भैया पार्टिसिपल क्या होता है। तो तीन वीडियो लगातार आपकी इस तीन पार्ट्स के ऊपर आने वाली है। अब आ जाते हैं हम gerund के ऊपर कि Gerund को किस तरीके से बनाया जाता है और किस तरीके से पता लगाया जाता है कि ये जो वर्ब है वो gerund की तरह वर्क करती है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, gerund जो है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी होती है। अब आप बोलोगे कि gerund की वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी होती है तो ये तो कॉन्टिन्यूस फॉर्म होती है, ये कैसे gerund का काम कर सकती है? तो जब ये वाली फॉर्म जो है एक कॉन्टिन्यूस फॉर्म नहीं, एक टेंस नहीं, बल्कि एक नाउन की तरह वर्क करने लगे तो हम इसको gerund बोलते हैं। और अगर मैं इसको पूरी तरीके से आपको बताऊं तो ये एक वर्बल नाउन की तरह वर्क करती है। अब वर्बल नाउन क्या होता है, जरा हम उसको समझने की कोशिश करते हैं। वर्बल नाउन का मतलब होता है कि एक ऐसी वर्ब, एक ऐसी वर्ब जो नाउन की तरह बिहेव करने लगे उसको हम बोल देते हैं वर्बल नाउन। और वो वर्ब क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, ठीक है, इसलिए इसको बोला जाता है वर्बल नाउन और इसको टेक्निकली नेम दिया जाता है gerund, ठीक है। तो यहाँ पे आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी देखने को मिल जाएगी। अब ये कैसे पता लगाया जाएगा कि ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी एक वर्बल नाउन की तरह बिहेव कर रही है या नहीं कर रही है, तो अभी तो उसके बारे में हम आगे जानेंगे। फिलहाल एक छोटा सा कॉन्सेप्ट मैं आपको यहाँ पर बता सकता हूँ कि अगर देखिए, अगर हम ग्रामर पढ़ते हैं तो उसके अंदर हम नाउन टॉपिक पढ़ते हैं और नाउन जो है पूरी ग्रामर के अंदर या एक प्रोनाउन टॉपिक भी हम पढ़ते हैं, ठीक है। तो नाउन और प्रोनाउन ही दो ऐसी चीज़ें हैं जो पूरे इस इंग्लिश ग्रामर के अंदर सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट का वर्क कर सकती है, सब्जेक्ट का वर्क कर सकती है या ऑब्जेक्ट का वर्क कर सकती है। इनके अलावा कोई भी इंग्लिश ग्रामर के अंदर सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट का वर्क नहीं कर सकता, ठीक है। तो अगर ये verb as a subject as a object की तरह बिहेव कर रही हो या उस जगह पर प्लेस हो तो हम बोल सकते हैं कि ये जो वर्ब है वो gerund है, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी gerund है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं कि अगर ये नाउन या प्रोनाउन ये जो सब्जेक्ट की तरह बिहेव करने लगे और ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी के फॉर्म में आपको देखने को मिल जाए तो हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे ये चीज़ gerund है। तो ये तो हो गया बेसिक बात है gerund के बारे में। अब हम जान लेते हैं कुछ एग्जाम्पल्स gerund के बारे में। जैसे कि आप देखिए, पहला एग्जाम्पल आपको दिया गया है आई लाइक टू स्विम, यानी कि उसको स्विम करना पसंद है। आई लाइक टू स्विम उसने यहाँ पे बोला है। आई लाइक वॉट, अब मैं आपको बता दूं मैं यहाँ पे वॉट क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि वॉट जो है, वॉट से पता लगता है कि ये चीज़ नाउन है। अगर आपको वहाँ पे ये पता लगाना है कि ये चीज़ नाउन है या नहीं है और वह ऑब्जेक्ट की जगह पे अगर आपको पता लगाना है तो आप बोल सकते हो वॉट का रिप्लाई जो है वो नाउन की तरह वर्क करेगा, यानी कि यहाँ पे स्विम जो है वो नाउन की तरह बिहेव कर रहा है, यानी कि ये ऑब्जेक्ट की तरह बिहेव कर रहा है। आई लाइक टू स्विम, ठीक है। तो आई लाइक what, तो आई लाइक टू स्विम यहाँ पे ऑब्जेक्ट की तरह वर्क करेगा, यानी कि ये नाउन है। लेकिन इसके अंदर आपको कोई वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी तो देखने को नहीं मिल रही है। इसी सेंटेंस को मैं किस तरीके से लिख सकता हूँ, इसी सेंटेंस को इस तरीके से लिख सकता हूँ, आई लाइक स्विमिंग, यानी कि मुझे स्विम करना पसंद है। तो यहाँ पे अगर मैंने यहाँ वॉट का रिप्लाई लिया तो यहाँ पे भी वॉट का रिप्लाई ले सकता हूँ। आई लाइक वॉट, तो यहाँ पे लिख देता हूँ कि आई लाइक वॉट. तो वॉट का जो रिप्लाई आप दोगे वो दोगे स्विमिंग वर्ड, और स्विमिंग वर्ड को अगर आप क्लासीफाई करने की कोशिश करोगे तो यहाँ पे मैं दोबारा से लिख देता हूँ स्विमिंग।
ठीक है, स्विमिंग वर्ड मैंने यहाँ पे लिख दिया है। इसको आप देखोगे तो इसके अंदर स्विम प्लस आईएनजी आपने देखने को मिल जाएगी। स्विम जो है वो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, साथ में आपने इसके आईएनजी जोड़ कर रखा हुआ है, तो आप इसको क्या बोल सकते हो कि ये तो वर्ब की first form plus ING continuous form हो जाएगी। लेकिन I like swimming जो है व्हाट का रिप्लाई है, व्हाट का रिप्लाई अपने आप में नाउन होता है, ठीक है। और यहाँ पे व्हाट का रिप्लाई मैंने आपको बताया था ये ऑब्जेक्ट होता है, तो ये ऑब्जेक्ट की तरह भी बिहेव कर रहा है, ठीक है। तो मैंने अभी आपको बताया था कि नाउन जो है वो सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट की तरह बिहेव करता है, और यहाँ पे जो नाउन है वो ऑब्जेक्ट की तरह बिहेव कर रहा है जो कि स्विमिंग वर्ड है, यानी कि स्विमिंग यहाँ पे टेक्निकली जो बोला जाएगा वो उसको gerund बोला जाएगा, वो इसको gerund यहाँ पे बोला जाएगा। तो I hope अभी आपको समझ में आया होगा कि gerund बेसिकली हम कैसे चेक करते हैं। चलिए नेक्स्ट एग्जांपल के ऊपर आते हैं। Smoking is injurious to health, ठीक है, smoking is injurious to health, आप यहाँ पे रिप्लाई निकाल सकते हो what is injurious to health, what is injurious to health. What का रिप्लाई अपने आप में नाउन होता है, तो स्मोकिंग यहाँ पे आपको नाउन की तरह नजर आने लगेगा, यहाँ पे ये नाउन है। अब स्मोकिंग को देखा जाए तो ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी से बना हुआ है, स्मोक प्लस आईएनजी, जो कि एक तरीके से यहाँ पे नाउन का काम कर रहा है। और ये अगर आप देखोगे तो ये ऑब्जेक्ट नहीं, यहाँ पे ये सब्जेक्ट है, ठीक है, क्योंकि वर्ब आपने देखा होगा कि ये एक सब्जेक्ट होता है, वो वर्ब के आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा एंड ऑब्जेक्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। लेकिन जरूरी नहीं है कि आपको यहीं पर देखने को मिले हर बार सब्जेक्ट, आपको ऑब्जेक्ट देखने को मिल सकता है, लेकिन आपको ये देखना पड़ेगा कि मेन परफॉर्मेंस कौन कर रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे इंजूरियस टू हेल्थ क्या है, तो वो स्मोकिंग है, तो स्मोकिंग मेन चीज है यहाँ पे, तो वो एक सब्जेक्ट की तरह यहाँ पे वर्क करेगी, ठीक है। तो वो व्हाट का रिप्लाई है, नाउन की तरह बिहेव कर रहा है और इसको हम gerund बोलने लगेंगे। ऐसे ही अगर आप देखो walking is good for health in the morning, अगर आप मॉर्निंग में वॉक करते हो तो काफी ज्यादा हेल्दी है। तो वॉकिंग यहाँ पे बोलोगे तो आप बोलोगे what is good for health, what is good for health, what का रिप्लाई यहाँ पे वॉकिंग बनेगा। वॉकिंग यहाँ पे एक नाउन की तरह वर्क करेगा, क्योंकि मैंने अभी आपको दो तीन बार बता चुका हूँ कि अगर कोई भी चीज व्हाट का रिप्लाई बन रही है तो वो अपने आप में नाउन का बिहेव करेगी और यहाँ पे ये सब्जेक्ट का भी बिहेव करेगी, ठीक है, क्योंकि ये भी मैं आपको बता चुका हूँ नाउन या प्रोनाउन वर्ड इंग्लिश ग्रामर के अंदर दो ऐसी ऐसी चीज हैं जो सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट का वर्क करती हैं, ठीक है। तो ये वॉकिंग जो है सब्जेक्ट का भी काम करेगी, तो इसको हम मेनली जो है gerund बोल सकते हैं। तो ये पहचानने की एक हमारी ट्रिक होती है, एक कॉन्सेप्ट है ये पहचानने का कि किस तरीके से हम यहाँ gerund को पहचान सकते हैं, इस तरीके से हम पहचान सकते हैं। चलिए कुछ तीन एग्जांपल्स और देख लेते हैं। और यहाँ पे देखिए these boys are running, these boys are running, तो ये बॉयज क्या कर रहे हैं, ये दौड़ रहे हैं, तो these are These boys are running, boys देखिए यहाँ पे नाउन है, मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, सारा पोस्टमार्टम कर देंगे। दीज यहाँ पे डिटरमिनर की तरह यूज हो रहा है या एडजेक्टिव आप बोल सकते हो। आर यहाँ पे वर्ब है, तो रनिंग क्या हो जाएगा, वे क्या कर रहे हैं, दौड़ रहे हैं, रनिंग कर रहे हैं, तो ये एक तरीके से वर्ब है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे व्हाट का रिप्लाई तो आप नहीं ले पा रहे हो, दीज बॉयज आर व्हाट, नहीं, कुछ यहाँ पे सेंस ही नहीं बन रहा है। तो हम हर जगह पे इस सेंटेंस के अकॉर्डिंग हम देख सकते हैं कि हम हर जगह पर जरूरी नहीं है कि व्हाट का रिप्लाई फिक्स करें, कहीं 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 पे व्हाट का रिप्लाई बनेगा लेकिन कहीं नहीं बनेगा। तो इसका मतलब ये नहीं है कि जहाँ पे बन रहा है तो बन रहा है तो ठीक है, नहीं बन रहा है तो जबरदस्ती हम वहाँ पे फिक्स नहीं कर सकते व्हाट का रिप्लाई। तो एक तरीके से वर्ब है और ये कॉन्टिन्यूस वर्ब आपकी यहाँ पे नजर आएगी। दीज बॉयज आर रनिंग, वे दौड़ रहे हैं, ठीक है। They are dancing, they are dancing, इसमें भी सेम ही है, आप देख सकते हो दे क्या है, सब्जेक्ट बनेगा आर वर्ब का, आर जो है ये देखिए ये हेल्पिंग वर्ब है, और इसी ही तरीके से यहाँ पे जो आर है इस वाले एग्जाम्पल में दीज बॉयज आर रनिंग में ये भी हेल्पिंग वर्ब है, मेन वर्ब आपकी रनिंग है, ठीक है। ऐसे ही आर जो है हेल्पिंग वर्ब है, डांसिंग जो है वो आपकी मेन वर्ब है, वर्ब की first form plus I N G, इसको हम मेन वर्ब यहाँ पे बोलेंगे, ठीक है, इस तरीके से। तो दे आर व्हाट, ऐसा तो नहीं बोलेंगे दे आर व्हाट, तो दे आर डांसिंग, ठीक है, दे आर डांसिंग ये एक तरीके से वर्ब है, इसलिए वहां पे कोई भी हम रिप्लाई नहीं ले पा रहे हैं। अब आ जाते हैं इस वाले एग्जाम्पल पे, शी हैज डांसिंग डॉल। तो जरूरी नहीं है देखिए वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, आप जरूरी नहीं है कि वहां पे gerund ही हो, ठीक है। आपको अपना सेंस ऑफ ह्यूमर चेक करना है कि किस तरीके से आप उसको पता लगा पा रहे हो या नहीं। तो शी हैज डांसिंग डॉल, तो डॉल जो है वो आप चेक कर सकते हो नाउन है। एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे और सीख लेते हैं हम कि अगर नाउन या प्रोनाउन के बारे में कोई भी हम डिटेल देने की कोशिश कर रहे हैं, डिटेल ऐड कर रहे हैं, उसके अंदर कोई भी जानकारी देनी चाह रही है, तो वो चीज़ अपने आप में जो डिटेल होगी वो एक एडजेक्टिव की तरह वर्क करेगी, वो एडजेक्टिव होता है। तो एडजेक्टिव का मतलब क्या होता है कि नाउन या प्रोनाउन के बारे में विशेषता बताना, कोई भी डिटेल देना, वो कोई भी डिटेल हो सकती है, ठीक है। तो शी हैज डांसिंग डॉल, तो वो डॉल कैसी है, वो डांसिंग डॉल है, ठीक है, वो डांस करके ऐसे दिखाती है, तो वो डांसिंग डॉल है, यानी कि जो डांसिंग है यहाँ पे वो एक एडजेक्टिव की तरह वर्क कर रहा है। तो आप देख सकते हो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह वर्क भी कर रहा है। तो हमने तीन चीजें देख ली कि gerund की तरह किस तरीके से वर्क कर रहा है और कहाँ पे वो एक्चुअल में मेन वर्ब की तरह वर्क कर रहा है और कहाँ पे वो एक एडजेक्टिव की तरह वर्क कर रहा है। तो ये भी चीजें हमने यहाँ पे देख लिया, ठीक है। बिकॉज यहाँ पे ये कोई ऑब्जेक्ट तो बन नहीं रहा है, ऑब्जेक्ट नहीं बन रहा तो वो फिर नाउन भी नहीं बनेगा। लेकिन ये डॉल के बारे में आप कोई भी डिटेल देने की कोशिश कर रहे हो कि वो डॉल जो है वो डांस करती है, डांसिंग डॉल है, तो वो डांसिंग यहाँ पे आपको एक एडजेक्टिव की तरह नजर आने लगेगा।
They are dancing में वो आपको एक मेन वर्ब की तरह नजर आएगा dancing, and these boys are running में रनिंग आपको एक मेन वर्ब की तरह नजर आएगी। ठीक है, तो ये था हमारा आज का कॉन्सेप्ट। आई होप आप सभी को ये कॉन्सेप्ट समझ में आए होंगे। एक एग्जाम्पल छोटा सा मैं आपको और दे देता हूँ, जैसे कि मैंने लिखा smoking is injurious to health, वहीं पे मैंने लिख दिया टू स्मोक, जो कि हम आगे भी पढ़ेंगे, to smoke is injurious to health. तो टू स्मोक यहाँ पे क्या रहेगा, वो जो चीज़ है, ठीक है, ये जो चीज़ है, क्या हम स्मोकिंग की जगह टू स्मोक लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते हैं। तो बने रहिए वीडियो के साथ, यानी कि अभी तो इस वीडियो में नहीं बताऊंगा मैं, लेकिन इस वीडियो के बाद जो आने वाली वीडियो है, इन्फिनेटिव की जो वीडियो है, उसके अंदर हम इसके ऊपर बात करने वाले हैं कि किस तरीके से हम यहाँ पे टू स्मोक को डिफाइन करेंगे, क्या है यहाँ पे टू स्मोक, ठीक है, क्या हम स्मोकिंग की जगह टू स्मोक को रिप्लेस कर सकते हैं या नहीं कर सकते, वो सारी चीज़ें हम देखेंगे इन्फिनेटिव वाली वीडियो के अंदर। पहली बात मैं आपको इस वाली वीडियो के अंदर दोबारा से gerund के बारे में थोड़ा सा और बता देता हूँ कि यहाँ पे देखिए, अगर वो एक ऑब्जेक्ट या सब्जेक्ट की तरह वर्क करेगा तो ही वो आपको यहाँ पे नजर आएगा एक gerund के तौर पे। अदरवाइज ये जो तीन एग्जाम्पल मैंने आपको दिए हुए हैं, इन तीन एग्जाम्पल्स के अंदर आप चेक करिए, वो आपको gerund की तरह नजर नहीं आया। कहीं पे वो हमें एडजेक्टिव की तरह नजर आया तो कहीं पे वो एक सिर्फ वर्ब की तरह या मेन वर्ब की तरह नजर आया। ठीक है, तो they are dancing में आप देख सकते हो वो सिर्फ एक डांस, they are dancing यानी कि हम दे के बारे में बता रहे हैं तो वहां पे उसको बोल सकते हैं कि दे आर डांसिंग, सिंपल एक मेन वर्ब की तरह वहां पे एक्ट कर रही है। तो इस तरीके से हम यहाँ पे पता लगा सकते हैं। बाकी का जो मैंने आपको बताया कि टू स्मोक को क्या हम स्मोकिंग के साथ रिप्लेस कर सकते हैं, क्या ऐसा हो सकता है, इज इट राइट और इट इज रॉन्ग, तो ये सारी बातें जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ हमारे इस चैनल IRRAP Education पे, और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ, जो कि मैं आपको टॉपिक बता देता हूँ, इन्फिनेटिव की वीडियो रहेगी जिसके अंदर हम ये सारी बातें जानेंगे। ठीक है, और लास्ट बात जो हमारी रह जाती है वो ये है कि अब ये एक हमारा Telegram Channel है। ठीक है, अगर आपको कोई भी नोट्स चाहिए रहती है या जो भी Youtube पे वीडियोस आती है उनके पर्टिकुलर नोट्स चाहिए रहते हैं, वो सभी के सभी नोट्स वीडियो के आउट होने के बाद आपको Telegram Channel पर डाल दिए जाते हैं। Telegram Channel का नाम क्या है? Telegram Channel का नाम है IRRAP S E T C H S. आप तो आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं, और बल्कि आपको यहाँ Telegram Channel में डिस्क्रिप्शन जो बॉक्स है वहाँ पे भी आपको इसकी लिंक देखने को मिल जाएगी, तो आप उस पर क्लिक करिए और हमारे Telegram Channel को ज्वाइन करिए। वहाँ पे आपको इसकी सारी की सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। ठीक है, नोट्स वगैरह आपको प्रॉपर तरीके से देखने को मिल जाएंगे, और इसको ज्वाइन करिए जल्दी से जाकर। और Youtube चैनल अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको आगे आने वाली जितनी भी वीडियोस रहेंगी उनके साथ साथ नोटिफिकेशन भी आपको देखने को मिलते रहेंगे। ठीक है, तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और इसके अंदर काफ़ी कुछ नया सीखने को मिला होगा। धन्यवाद।